हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। सो natasha family vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग घूमने के लिए आए हैं इंदौर के सबसे बड़े मॉल। सो ये जस्ट अभी ओपन हुआ है और यहाँ पर काफ़ी अच्छी अभी भीड़ है। सो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं सबसे बड़ा मॉल बना हुआ है इंदौर का और अभी कुछ दिन पहले ही इसकी ओपनिंग हुई है। तो बच्चे काफ़ी ज़्यादा जिद कर रहे थे, तो बस आज हम उन्हें घुमाने के लिए वहीं लेकर आए हैं। और साथ में ही बस मुझे कुछ शॉपिंग भी करनी थी शादी की, तो मैंने सोचा यहाँ पर आकर ना कुछ शॉपिंग वगैरह भी कर लेंगे। सो हम लोग मॉल के अंदर एंटर हो गए हैं और ये है phoenix mall इंदौर का, जो कि देवास रोड पर है और काफ़ी सुंदर है। और फर्स्ट टाइम जो है ना मैंने इतना बड़ा मॉल देखा है। तो जगह जगह यहाँ पर आप देख सकते हैं फाउंटेन लगे हुए हैं, काफ़ी सुंदर अट्रैक्टिव ये मॉल बना हुआ है। तो बच्चों को सबसे ज़्यादा खुशी थी गेम जोन में जाने की, तो बस यहाँ पर गेम जोन में आ गए हैं। और निक्कू हमारे जो है ना मॉल नहीं घूमना था, उसे जो है यहाँ पे गेम जोन के अंदर ही आना था, क्योंकि बच्चों को नए नए गेम खेलने के लिए मिलेंगे। और हम फर्स्ट टाइम ही आए हैं ऐसे मॉल में जहाँ पर ना एक अलग से गेम जोन बना हुआ है। वैसे तो बच्चों को हमने गेम खिलाए हैं, पर ऐसा गेम जोन मैंने भी यहाँ पे फर्स्ट टाइम ही देखा है। सो काफ़ी अच्छा लग रहा था और काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पर गेम थे। तो पहले जो है ना आ, देख रहे थे कि कैसे कैसे गेम है और क्या क्या करना पड़ता है। तो निक्कू देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा है, साथ में ही टिक्कू ने भी हमारे बहुत एंजॉय किया। तो स्पेशली आज हम सिर्फ बच्चों के एंजॉय करने के लिए ही इस मॉल में आए हुए थे। सो यहाँ पर बस सारे गेम थे और कैसे क्या खेलना है तो बस वही हम लोग यहाँ पे पता कर रहे हैं। तो देख रहे थे कि जो है ना कैसे कार्ड वगैरह लिया जाता है, रिचार्ज किया जाता है। तो काफ़ी सारी भीड़ थी और जो है दिन भी आज संडे था, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी भीड़ है। आप देख सकते हैं ना, बिल्कुल भी जगह नहीं है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ले लिया है कार्ड। सो यहाँ पर जो है ना कार्ड लिया जाता है और जो छः सौ रुपये से स्टार्टिंग होती है, फिर आप जितने तक भी रिचार्ज करा सकते हैं। तो हमने हज़ार रुपये का रिचार्ज कराया था क्योंकि फ़र्स्ट टाइम आए थे। तो यहाँ पर निक्कू ना फर्स्ट ही गेम खेल रहे हैं अपना। तो ये टेडी उठाकर हमें डालना होता है होल में, पर बस समझ ही नहीं आया कब गेम शुरू हुआ कब एंड हो गया और है ना ये होल में नहीं डाल पाया। तो हमारे टिक्कू भी आकर ना यहाँ पे खेलने लगे हैं। तो टिक्कू को भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि बहुत सारी यहाँ पे टॉफ़ियाँ, छोटी छोटी कारें, तो काफ़ी ज़िद कर रहे थे कि जो है ना इसे चाहिए। पर ये सब चीज़ें ना खे गेम वगैरह खेलते हैं तो ही मिलती और कुछ समझ नहीं आ रहा था, स्टार्टिंग थी, पर बस फिर धीरे धीरे समझ में आया। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं पानी वाला गेम है। तो इस गेम में ना काफ़ी ज़्यादा इन्जॉय किया निक्कू ने, उसे काफ़ी पसंद आया। और बस यहाँ पर जो है पर गेम फिफ्टी नाइन रुपीज़ है। आ, कुछ गेम कॉस्टली भी हैं, कुछ साठ रुपए के भी हैं। तो हमने अधिकतर गेम जितने भी हैं साठ रुपए वाले ही खेले थे क्योंकि हमें इतना नॉलेज नहीं था और हमने फ़र्स्ट टाइम ही जो है रिचार्ज लिया था। और फिर हमने सोचा भी था बाद में हम दोबारा से रिचार्ज कराएं तो कम का रिचार्ज नहीं हो रहा था, इसलिए फिर हमने जो है उतने ही गेम खेल कर हम लोग बाहर आ गए थे। और कब हमारे हज़ार रुपये उड़ गए हमें ही नहीं पता चला, पर काफ़ी बच्चों ने एंजॉय किया, मस्ती की। तो बस ऐसे लगा जो है ना पैसे वसूल हो गए हैं। सो यहाँ पर टिक्कू भी ये पानी वाला गेम खेलने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे तो सारे गेम अधिकतर हमारे निक्कू ने ही खेले हैं क्योंकि अभी टिक्कू काफ़ी छोटे हैं तो वो जो है ना प्रॉपर अच्छे से गेम नहीं खेल पा रहा था। तो बस यहाँ पर ऐसे ही ना मस्ती कर रहे हैं बैठ के दोनों भाई। और अगर आप लोग भी इंदौर में रहते हैं ना तो एक बार यहाँ पर ज़रूर आइए। phoenix mall बहुत ज़्यादा सुंदर है, बहुत अट्रैक्टिव बना हुआ है। और ये एक गेम था बॉल वाला, सो बस यहाँ पर जो है ना बॉल का वेट ही कर रहे हैं, पर ये वाला ना अच्छे से नहीं चल रहा था। फिर हमने दूसरे वाले सेक्शन में ये गेम खेला ना, तो बस यहाँ पर ऊपर से काफ़ी ज़्यादा बॉल गिर रही थी, तो बस इन्हें जो है ना इस होल में ही डालना था। तो दोनों भाई काफ़ी इंजॉय कर रहे थे, मस्ती कर रहे थे। और ना वीडियो मेरे से प्रॉपर नहीं बन रही थी क्योंकि ये जो है ना पैक था, पर जितनी भी वीडियो बनी तो मैंने बना ली और काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करते जा रहे थे, मस्ती कर रहे थे। तो बस बच्चों के साथ इंजॉय मस्ती करके बहुत मज़ा आया। और इसके बाद ना जितने भी गेम हम लोग खेल रहे थे तो इसमें जो है टाइम लिमिट थी, साथ में ही पॉइंट वगैरह मिल रहे थे, तो उन उस पॉइंट को हम लोग रिडीम करा के कुछ ले सकते थे। तो यहाँ पर बगल वाले सेक्शन में आप देख सकते हैं ना दो बच्चे और खेल रहे हैं। और इसके बाद यहाँ पे ये बॉलिंग वाला गेम है, तो ये गेम ना हमारे टिक्कू को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा था। सो बस सामने यहाँ पर स्क्रीन लगी हुई थी, बाकी हमें बॉल डालनी थी, तो काफ़ी अच्छे से खेल रहे थे। पर ना आ, हमारे इस गेम में जो है ना पैसे वेस्ट हो गए थे क्योंकि आ, स्क्रीन प्रॉब्लम की वजह से ना बॉल ही नहीं आ रही थी, तो बस जो है ना टाइम आउट हो गया था। तो यहाँ पर दोनों ना मस्ती कर रहे हैं, तो मैंने सोचा कि एक गेम टिक्कू खेल लेगा, एक गेम निक्कू खेल लेगा, पर टेक्निकल इशू के कारण ना गेम अच्छे से नहीं खेल पाया और हमारे जो है ना पैसे भी यहाँ पे कट गए थे। सो बस यहाँ पर जो है गेम वगैरह खेलते हैं तो कहीं कहीं जो है कूपन हमें मिल रहे थे, तो ये वाले कूपन जो है आप देख रहे हैं ना बाहर आ रहे हैं। तो बस ये कुछ पॉइंट हैं, हम जितने भी पॉइंट इकट्ठे कर लेते हैं ना वो बाहर आ जाते हैं। तो फर्स्ट टाइम आए थे तो इतना हम लोगों को नहीं समझ आ रहा था, पर धीरे धीरे ना काफ़ी चीज़ें यहाँ पे समझ में आई। अब हम जब दोबारा बच्चों को लेकर आएंगे ना तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, साथ में एंजॉय करेंगे। तो बस यही सोच रही हूँ बच्चों के एग्ज़ाम एंड हो जाएँ तो उन्हें एक बार फिर से जो है हम ये मॉल घुमाने के लिए लेकर जाएंगे। और यहाँ पर बस जितने भी पॉइंट हमने बनाए हुए थे तो हमारे पॉइंट 500 पॉइंट बन गए थे। तो बस यहाँ पर कुछ भी आप गिफ्ट वगैरह ले सकते हैं अपने पॉइंट के अंदर। तो बस यहाँ पर बच्चों ने टॉफ़ी वगैरह ली थी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा महंगे यहाँ पर गिफ्ट वगैरह थे। और बस इसके साथ में यहाँ पर पीछे आप देख सकते हैं ना कितना अच्छा फाउंटेन बना हुआ है, बहुत ज़्यादा सुंदर। और पीछे मैं आपको दिखा देती हूँ ये पूरा गेम जोन है। तो हमारा पूरा टाइम गेम जोन में ही निक पूरा टाइम गेम जोन में ही निकल गया था क्योंकि बच्चे काफ़ी ज़्यादा मस्ती और इन्जॉय कर रहे थे और इसके साथ में काफ़ी बड़ा मॉल है तो बस थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे मॉल भी घुमा देती हूँ। साथ में यहाँ पर बहुत प्यारे प्यारे झूमर लगे हुए थे, बहुत सुंदर लग रहा था। और इस मॉल को घूमने के लिए ना बहुत सारा टाइम निकाल कर आए ना तब मज़ा आएगा घूमने में। हम लोगों का टाइम जो है रात हो गई थी इसलिए हम लोग ज़्यादा टाइम नहीं घूमे थे, बस थोड़ा ही हमने देखा और काफ़ी सारे ब्रांडेड यहाँ पर जो है स्टोर वगैरह थे। सो बस यहाँ पर अब हम लोग ऊपर जा रहे हैं। तो मैंने यहाँ से जो है अपने भाई की सगाई में पहना हुआ था वही नेकलेस लिया था, पर मैं उसका वीडियो नहीं बना पाई थी, पर मुझे ऐसे ही स्टोर में लगा हुआ था तो काफ़ी पसंद आया था, तो बस इसीलिए फिर मैंने यहाँ से जो है ना ले लिया था। और साथ में कितने अच्छे अच्छे यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्लावर पॉट बने हुए हैं, तो बहुत प्यारा है, बहुत सुंदर है। अगर आप लोग भी इंदौर में रहते हैं तो एक बार phoenix mall घूमने ज़रूर आइएगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसके साथ में ही बस अब हम लोग जो है बच्चों को ले जा रहे हैं खाने वाले सेक्शन में, क्योंकि बस बच्चे एंजॉय कर कर के काफ़ी ज़्यादा थक गए थे। और यहाँ पर झूमर आप देख सकते हैं ना, एक से एक झूमर लगा हुआ है, ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर और अट्रैक्टिव झूमर था। और इस मॉल की ना बनावट भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी, काफ़ी बड़ा है और साथ में ही ना काफ़ी अच्छी रेलिंग वगैरह लगी हुई हैं। और ये जगह जगह पर आप पानी के फाउंटेन भी देख सकते हैं, तो बहुत सुंदर और देखने में अट्रैक्टिव। और इस टाइम ना अभी यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ है क्योंकि ये नया नया ओपन हुआ है, साथ में ये पीछे क्रिसमस ट्री लगी हुई है, तो बस यहाँ पर हम लोग फ़ोटो वगैरह भी क्लिक कर रहे थे। और इसके साथ में ही यहाँ पे बस हमारे निक्कू भी दिखा रहे हैं, तो ये क्रिसमस ट्री बना हुआ है, साथ में यहाँ पर हिरन बने हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा सुंदर है। सो बस काफ़ी लोग यहाँ पर ना फ़ोटो वगैरह क्लिक करा रहे हैं और जितना भी मुझसे कैप्चर हुआ तो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर बस ये शेयर करती जा रही हूँ। और आप खुद ही देख सकते हैं इतना अट्रैक्टिव बना हुआ है ना कि बस है ना यहाँ पर लोग फ़ोटो वगैरह क्लिक करा रहे हैं। साथ में ही मैंने जो नेकलेस परचेज़ किया था तो वही लेकर हमारे टिक्कू घूम रहे हैं, क्योंकि ना उसे काफ़ी अच्छा लग रहा था क्योंकि छोटा सा शॉपिंग बैग था। इसके बाद हम आ चुके हैं मैकडोनल्ड में। सो बस यहाँ पर बच्चों ने खाया बर्गर। हमारा टिक्कू ना बस यही कहता है मम्मा बर्गर खाना है, तो आज इसने फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर जो है ना बर्गर टेस्ट किया था, साथ में ही थोड़ा खाया था, उसे अच्छा लगा था क्योंकि घूमते घूमते ना बच्चे काफ़ी थक गए थे और इन्हें लगने लगी थी भूख। सो यहाँ पर बच्चों के लिए बस फ्रेंच फ्राई मंगाई थी, साथ में ही बर्गर मंगाए थे ये चीज़ वाले जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी थे। सो बस यहाँ पर ये बच्चे बैठकर खा रहे हैं बर्गर और साथ में हम लोगों ने भी खाया और शेक वगैरह ही मंगाया था, काफ़ी अच्छा था।
बस इसके बाद हम लोग निकल रहे हैं जाने के लिए क्योंकि टाइम हो चुका था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ना काफ़ी ज़्यादा ब्रांड है, तो सारे ब्रांड का यहाँ पर एक आउटलेट लगा हुआ है, जितने भी ब्रांड के यहाँ पर स्टोर हैं। और बस इस ये सब घूमने के बाद अब हम लोग जा रहे हैं घर। तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर बना हुआ था, तो बस मैंने सोचा कि एक एक चीज़ आप लोग के साथ कैप्चर करें, पर मॉल इतना बड़ा बना हुआ है ना कि एक एक चीज़ तो इसमें कैप्चर नहीं कर सकते, पर काफ़ी ज़्यादा सुंदर सुंदर चीज़ें बनी हुई हैं। और बाहर से आप देख सकते हैं ना रात में कितनी सुंदर लाइटिंग लगी हुई है। तो बस ये थोड़ा सा नज़ारा मैंने बाहर का भी कैप्चर कर लिया है और काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा था। सो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग जाते हैं घर। और साथ में ये जो हार्ट बना हुआ है ना हाथों से, ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था। सो चलिए फ्रेंड्स फिर ब्लॉग को एंड करते हैं, मिलती हूँ न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।